हेलो एवरीवन, welcome आपका Jiguruji यूट्यूब चैनल पे। आज ये हमारी पहली लाइव वीडियो है english सब्जेक्ट के साथ, ठीक है, competitive general ENGLISHFORCOMPETITIVE exams, और हर एक सब्जेक्ट की आपको लाइव वीडियो मिलेगी और रिकॉर्डेड वीडियो भी, हर एक एग्जाम की, हर एक competitive exams की, ठीक है। तो आप बने रहें हमारे साथ और english की क्लास आपकी साढ़े ग्यारह बजे रहेगी, हर रोज लाइव आएगी इसी यूट्यूब चैनल पे। और हम बेसिक से पूरा स्टार्ट करेंगे, जो भी कॉम्पिटिटिव में इंपॉर्टेंट रहेगा, जो भी आपका जितना भी सिलेबस रहेगा, जो भी इंपॉर्टेंट होगा वो हम डिस्कस करेंगे इस यूट्यूब चैनल पे। सो let's start. अगर मैं बात करूं इंट्रोडक्शन की, तो सबसे पहले english जो आपका एक सब्जेक्ट है वो है लैंग्वेज, और english हर एक, चाहे वो एचपी का एग्जाम है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्जाम है, हर एक एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जो भी ऑफलाइन में यहाँ क्लास में बच्चे बैठे हैं वो अपने नोट्स वगैरह वेल प्रिपेयर कर लें, स्टार्टिंग से हम लोग करेंगे। और बाकी ऑनलाइन भी आप हमारे साथ जुड़े रहें, लाइक करें, शेयर करें और इसे सब्सक्राइब भी करते रहें और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें, ठीक है। आ, एक हफ्ते के अंदर अंदर सारी क्लासेस हम लाइव करेंगे और करंट अफेयर आपको जैसे रोज़ अप टू डेट मिल रहा होगा। और बाकी अब हम english स्टार्ट कर रहे हैं, तो हर दिन आपको यहाँ पे साढ़े ग्यारह बजे, ठीक है, लाइव क्लास मिलेगी Jiguruji यूट्यूब चैनल पर, तो जुड़े रहें हमारे साथ। तो स्टार्ट करने से पहले हम बात करते हैं इसके सिलेबस की। तो english में जो मोस्ट कॉमनली आपका कॉम्पिटिटिव का सिलेबस रहता है वो तीन पार्ट्स में कैटेगराइज किया गया। सबसे पहला आपका वोकेबलरी का सेक्शन रहेगा, सबसे पहला आपका वोकेबलरी का सेक्शन है। सेकंड नंबर पे आपका पार्ट ऑफ स्पीच और थर्ड पे है आपका सेंटेंस, ठीक है। अब बात करें अगर वोकेबलरी की, तो वोकेबलरी से हर एक एग्जाम में अगर बात करें तो तीन से चार क्वेश्चन कम से कम आपको आएंगे। और वोकेबलरी में क्या क्या इंक्लूड किया जाएगा, synonyms, antonyms, one word substitution, spelling check, idiom and phrase, ठीक है। मुहावरे, लोकोक्तियां, समानार्थी शब्द, जो भी विपरीत शब्द जो भी रहेगा वो सारा वोकेबलरी में रहेगा, ठीक है, वर्ड मीनिंग वगैरह सारा। इसके बाद अगर सेकंड की बात करें, सेकंड जो इसकी क्लासिफिकेशन है वो है आपकी कौन सी, part of speech means noun. बोलने के क्या-क्या पार्ट्स हैं उसके बारे में बात किया, तो कौन-कौन बोलेगा, noun, pronoun, verb, adverb, adjective, conjunction, preposition, subject, verb, agreement और फिलअप। ये सारा जो आपका बेस्ड रहेगा ये किसके ऊपर रहेगा, पार्ट ऑफ स्पीच के ऊपर, ठीक है। और तीसरा है आपका, तीसरी तरह से जो कैटेगराइज किया गया वो है सेंटेंस। सेंटेंस में क्या क्या इंक्लूजन है वो देखिए, tense, voice, narration, sentence rearrangement, अगर बात करें इसकी वेटेज की तो फर्स्ट में जो वेटेज रहेगा वो रहेगा तीन से चार क्वेश्चंस का। अगर मैं सेंटेंस की बात करूं तो यहां से भी आपके पांच से छह क्वेश्चन आएंगे। अगर स्पेसिफिकली मैं hppolice की बात करूं तो यहां से सेंटेंस रीअरेंजमेंट, वॉइस, नरेशन और टेंस, ठीक है, इसमें जो है ये आंकड़ा पांच छह से बढ़कर सात आठ पहुंच जाता है अगर hppolice की बात करें तो। उसके बाद रहता है आपका पार्ट ऑफ स्पीच, ये आपका ज्यादा वेटेज का रहता है किसमें, english में। तो english में अगर बात करें तो यहां से आपके दस से बारह क्वेश्चन मिनिमम, मैं आपकी अगर बात करूं तो दस से बारह क्वेश्चन आपका सेकंड पार्ट बनाएगा, तीन से चार क्वेश्चन कम से कम मिनिमम आपका वोकेबलरी बनाएगी और पांच से छह क्वेश्चन कम से कम आपका सेंटेंस बनाएगा, ठीक है। तो इसमें अगर हम एनालाइज करें तो सबसे इंपॉर्टेंट है आपका क्या, पार्ट ऑफ स्पीच, ठीक है। नाउन मतलब संज्ञा, सर्वनाम, जो भी हम हिंदी ग्रामर में पढ़ते हैं वही english ग्रामर में चलेगा। अब अगर बात करें टॉपिक्स की तो आज सिर्फ इंट्रोडक्शन आपको दिया जाएगा नाउन के बारे में, ठीक है। नाउन मींस आपका क्या, संज्ञा। हिंदी में भी आपने देखा होगा, यहां पे आपका दोनों बाइलिंगुअल चलेगा, हिंदी भी और english भी, ठीक है। हिंदी और english मींस आपका बेसिकली रहेगा english, लेकिन आपको समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए आपकी हिंदी भी यहां इंक्लूड की गई है। तो संज्ञा का मतलब है, आपने हिंदी में भी पढ़ा होगा, किसी वस्तु, गुण, कार्य, अवस्था का जो नाम है, किसी का भी, किसी चीज का भी नाम, उसको क्या बोला गया उसने, संज्ञा। क्या बोला उसको, संज्ञा। और अगर english में बात करें तो कोई भी ऐसा वर्ड जो नेमिंग के लिए यूज किया गया, आइदर पर्सन, प्लेस और थिंग, उसको क्या बोला गया, नाउन। जैसे किसी का भी नाम, ठीक है, किसी का भी, जैसे बुक, मैथमेटिक्स बुक, मैथमेटिक्स, ठीक है। फिर उसके बाद जैसे कोई भी नाम आएगा, ग्रुपिंग का, कॉमन का, एब्स्ट्रैक्ट का, वो सारा किसमें आएगा आपका, नाउन में। अब ये कितने टाइप के रहेंगे, तो ये कितने टाइप के होते हैं, सिर्फ पांच टाइप के। इसे दो तरह से क्लासिफाई करते हैं वैसे नाउन को, एक रहता है आपका ये फाइव टाइप्स और एक रहता है आपके टू टाइप्स। फाइव टाइप्स में आपके आ जाएंगे proper noun, common noun, collective noun, material noun, abstract noun. और अगर दूसरी तरह की क्लासिफिकेशन की बात करूं तो इसमें रहेगा आपका काउंटेबल नाउन और दूसरा है अनकाउंटेबल नाउन। काउंटेबल मतलब जिनको गिना जा सके और अनकाउंटेबल मतलब जो गिने ना जा सके, ठीक है। तो हम पहले बात करते हैं फर्स्ट टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन जिसमें ये पांच टाइप्स हैं। तो पहला अगर हम देखें तो पहला आएगा क्या, प्रॉपर नाउन, दूसरा आएगा कॉमन नाउन, तीसरा है कलेक्टिव नाउन, चौथा मटेरियल और पांचवा एब्स्ट्रैक्ट, ठीक है। अगर बात करें प्रॉपर, तो प्रॉपर का मतलब क्या हुआ, एग्जैक्ट।
ठीक है, इसे आगे एक्सप्लोर किया गया है वैसे पूरा, लेकिन ये सिर्फ इसका शब्दार्थ है। ठीक है, तो मतलब प्रॉपर का मीनिंग है एग्जैक्ट, कॉमन का मतलब है जो हम कॉमनली यूज करते हैं वर्ड्स को, कलेक्टिव मतलब आपका कलेक्शन, कलेक्शन। उसके बाद मटेरियल, जो भी मटेरियल का नाम होगा जैसे सीमेंट, ठीक है, ईंट वगैरह, वो सारा आएगा मटेरियल में। और अगला है एब्स्ट्रैक्ट। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब है इमेजिन, ठीक है, जो हमें दिखाई ना दे या फीलिंग्स। ठीक है, ये इसका आपका मतलब एक अगर बात करें वन वर्ड में तो इसका मीनिंग प्रॉपर का मतलब एग्जैक्ट। जब जैसे मैंने बात की किसी लड़के की, तो लड़का कौन? कोई भी लड़का, राम, श्याम, मोहन, कोई भी लड़का, मतलब एग्जैक्ट जिसकी मैंने स्पेसिफिक बात की, एग्जैक्टली मैं राम की बात कर रहा हूं। उसके बाद आया कॉमन। कॉमन मतलब मैंने लड़के की बात की, लड़का मतलब अब चाहे राम है चाहे वो श्याम है। तीसरा है कलेक्टिव, कलेक्शन। आपके क्लास में मान लो इस टाइम तीस बच्चे हैं तो तीस में से मैंने दो को उठा लिया, कलेक्शन कर ली दो की, ठीक है, आइदर बॉय और गर्ल। उसके बाद आया आपके पास मटेरियल। मटेरियल मतलब जैसे ये एलईडी, ठीक है, एलजी की एलईडी मटेरियल। उसके बाद एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट मतलब हमारी जो हमें दिखाई ना दे लेकिन समझ में आए फीलिंग्स हमारी, वो किसमें आएंगी? एब्स्ट्रैक्ट नाउन में। अब अगर बात करें फर्स्ट की तो फर्स्ट में आएगा प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन का मतलब किसी व्यक्ति, वस्तु और स्थान के नाम से होता है। जैसे एग्जैक्ट अगर मैं बात करूं किसी एक प्लेस की तो कौन सा प्लेस? दिल्ली। कौन सा प्लेस है? दिल्ली, हिमाचल, ऊना, बंगाणा, ठीक है, ये आएगा एग्जैक्ट जगह का नाम। उसके बाद आया किसी व्यक्ति का नाम, पर्सन का, राम, श्याम, गीता, मोहन, नाम पर्टिकुलर किसी व्यक्ति का एग्जैक्टली। तीसरा आया आपके पास, जैसे अब example, for example Ram is my best friend. अब इसने किसकी बात की यहां पे? राम की। राम कौन है? नाउन। कौन सा? प्रॉपर नाउन, ठीक है, बात की लेकिन किसकी की? राम की। दूसरा है I live in, मैं कहां पे रहता हूं? बंगाणा। कहां रहता हूं मैं? बंगाणा। या मान लो I live in Delhi. Delhi मतलब किसका नाम आया ये? प्लेस का, प्रॉपर प्लेस, एग्जैक्ट नाम। उसके बाद सेकंड है आपका कॉमन नाउन। कॉमन का मतलब जो हम कॉमनली यूज करते हैं, जैसे राम। राम कौन है? एक लड़का। जैसे उसने बोला एक वर्ग या जाति के व्यक्तियों का जो या वस्तु का जो बोध कराता हो, जो हमें बताता हो कि इस जाति का, जाति मतलब इस समूह का लड़का या लड़की, और ठीक है, मेल या फीमेल।
उसे कॉमन नाउन कहा जाता है, मतलब जातिवाचक। जैसे ये देखो, king, boy, girl, city. King राजा, अब राजा उसने प्रॉपर ये नहीं बताया कि किसका राजा, भारत का राजा या फिर अमेरिका का राजा, ठीक है। मेरे को उसने ये नहीं बताया कि मगध का राजा या फिर कांगड़ा का राजा, ठीक है। सिर्फ ये बताया क्या राजा, मतलब कौन सा, कॉमन नाउन। उसके बाद बॉय, अब बॉय की बात की, होगा कोई लड़का, अब ये नहीं पता कि वो राम है या मोहन है, तो क्या है वो, कॉमन। उसके बाद आया गर्ल, सीता या गीता, पर है कौन, गर्ल। उसके बाद आया सिटी, चाहे बंगाणा चाहे ऊना चाहे दिल्ली चाहे कोई भी सिटी है वो, ठीक है। According to the boy the nearest town is far. जैसे उसने अब ये नहीं बोला कि राम ने बोला, उसने सिर्फ ये बोला, उसने सिर्फ ये बोला, किसने बोला मेरे को, बॉय ने बोला, ये नहीं बोला कि राम ने बोला। किसने बोला वो, बॉय ने बोला कि जो यहां से नियरेस्ट टाउन है, कस्बा है, वो काफी दूर है। अगला आया the boys are going to the nearest village. Noun इसमें कॉमन नाउन क्या आएगा, देखो बॉयज और दूसरा क्या आएगा, बॉय, तो ठीक है। आगे आया तीसरा आपका कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव नाउन मतलब कलेक्शन, जो हमें समूह का बोध कराए, जैसे तीस बच्चों का समूह है, ठीक है, मतलब जिसमें कोई मेरे को नंबरिंग दी हो। For example team, committee, army etcetera. अब टीम, एक टीम में कितने प्लेयर हैं, चाहे ग्यारह हो चाहे सात हो, जितने मर्जी हो, लेकिन क्या है वो कलेक्शन है टीम की। उसके बाद कमेटी, कमेटी में चाहे चार बंदे हैं चाहे तीन है चाहे दो चाहे जितने मर्जी हैं, वो क्या है आपका कलेक्शन। और तीसरा आर्मी, आर्मी में कितने ट्रूप्स हैं, नंबरिंग में आ गया वो भी, तो क्या आया वो आपके पास कलेक्टिव नाउन। अब आगे बोला गया कि जो कलेक्टिव नाउन है वो कॉमनली कहां पे यूज किए जाते हैं, आपके सिंगुलर में। अगर उसे प्लूरल में यूज किया जाए तो वो क्या करते हैं, कॉन्ट्राडिक्शन शो करते हैं, मतभेद, कॉन्ट्राडिक्शन शो करते हैं वो। जैसे for example the flock of geese spends most of its time in the pastures, या फिर the jury is deciding the matter. Jury, jury का मतलब क्या है, ग्रुप ऑफ जजेस। उसके बाद जैसे ये एस वी, एस वी का मतलब सिंगुलर वर्ब, ठीक है, सिंगुलर वर्ब के साथ उसने क्या यूज किया, flock of geese, collective noun. उसके बाद आया the committee meets every week.
कमेटी मतलब कलेक्टिव नाउन, कलेक्टिव नाउन के साथ क्या यूज किया मैंने? Singular verb. अब इसके कॉन्ट्रडिक्शन की बात करें तो देखो क्या यार, the team are divided over the issue of captainship. मतभेद, कॉन्ट्रडिक्शन की बात की कि जो टीम है वो डिवाइड होगी किसके संदर्भ में, किसके रिस्पेक्ट में? कैप्टनशिप की, कि कौन कैप्टन बनेगा। जैसे 11 है अगर आपके पास खिलाड़ी, तो उसमें से 6 ने या 4 ने बोला कि ये कैप्टन होना चाहिए, 4 ने बोला वो कैप्टन होना चाहिए, 3 एब्सेंट हैं, तो वो क्या, कौन सा केस है वो आपका कॉन्ट्रडिक्शन का, कि कॉन्ट्रडिक्शन हो गया तो वहां पे हम क्या यूज करेंगे? प्लूरल वर्ब, मतलब आर। ठीक है, जब आप आगे इसके रूल करेंगे तो आपको ज्यादा क्लैरिफाई कर दिया जाएगा। अभी आप सिर्फ बेसिक इतना सा करिए। इसके हैं 3 टाइप। चौथे पे आते हैं तो चौथा टाइप क्या है मेरे पास? Material noun. स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया मटेरियल का मतलब कोई पदार्थ, ठीक है, उसका नाम जो भी होगा वो किसमें आएगा? मटेरियल नाउन में। जैसे for example silver, iron, wood etcetera, ठीक है, गोल्ड वगैरह सारा इसी में आएगा। जितने भी ऑर्नामेंट्स आएंगे वो किसके आएंगे? आपके मटेरियल में, जो भी मटेरियल से बना होगा। अब जैसे the necklace is made of gold, हार बना है किसका? सोने का, डायमंड का, वो सारा किसका आएगा आपका? मटेरियल नाउन का। किसका आएगा वो? मटेरियल नाउन का। She has purchased a tea set of silver. He got his furniture made of teak wood. यहां पे जो भी आपका रेडिश कलर में दिया गया है वो किसे शो करेगा? आपका मटेरियल नाउन को। ठीक है, अब मटेरियल नाउन में जैसे मैंने आपको बताया था दो तरह से क्लासिफिकेशन होगी, तो वो मटेरियल नाउन के पार्ट आ जाएंगे। जैसे मटेरियल नाउन बोला काउंटेबल नहीं होते हैं, इनकी गिनती मतलब नहीं की जा सकती है, इनको सिर्फ क्या किया जा सकता है? तोला जा सकता है या मापा जा सकता है। जैसे कितना ग्राम सोना, ठीक है, ठीक है, कितने किलो डायमंड, कितने किलो सिल्वर, कितने किलो चांदी, वो ठीक है। अब अगर बात करें इनके साथ सामान्यतः सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है और इनके पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता। आर्टिकल ए एन दा का यूज नहीं करते हैं किसके पहले? मटेरियल नाउन के पहले। वो क्लियर है? ये रूल में भी आएगा आपको आगे, जो इसके इंपॉर्टेंट रूल हैं 10 से 11 वो भी लिखवाए जाएंगे, उनको भी प्रेजेंट किया जाएगा, मतलब सिस्टमेटिक चलेंगे तो वहां भी आपको ये शो किया जाएगा।
आगे लास्ट आपकी पांचवी टाइप आ गई एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट मतलब जो हमें दिखाई ना दे, मतलब गुण, भाव, क्रिया, अवस्था, स्टेज, फीलिंग, वो सारा किसमें आएगा आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन में, मतलब जिसे छुआ ना जा सके। अगर हम किसी चीज को छुएंगे नहीं तो मतलब हमारी वो किसमें होगी, दिमाग में, मतलब फीलिंग्स में, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल ऑनेस्टी, क्या ऑनेस्टी को हम देख सकते हैं? नहीं, सिर्फ फील कर सकते हैं या उसके बारे में बात कर सकते हैं, भाव प्रकट, फीलिंग प्रकट कर सकते हैं, फीलिंग शो कर सकते हैं। आगे आया ब्रेवरी, उसकी क्या है ये quality. Hatred, laughter, poverty, youth. और बोला कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन का प्रयोग जो है वो कॉमनली कहां यूज किया जाता था आपका सिंगुलर में। सिंगुलर मतलब सिंगल पर्सन। दो तरह के पर्सन होते हैं, सिंगुलर और प्लूरल। क्लासीफाई से भी तीन तरह, दो तरह से किया जाता है। एक, एक क्लासिफिकेशन में आता है फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। दूसरे में आता है सिंगुलर और प्लूरल। वर्ब के भी पार्ट और पर्सन के भी पार्ट है ये। अब फॉर एग्जांपल एब्स्ट्रैक्ट के people respect his sincerity. Sincerity इसे हम देख नहीं सकते हैं, लेकिन क्या कर सकते हैं, फील कर सकते हैं। वो ठीक है, आपने सिंसियरिटी को नहीं देखा, जैसे मैंने बोला कि जो कार्तिक बोरा है वो काफी सिंसियर बच्चा है, वो अलग बात है कि कुछ, कुछ ज्यादा ही है, ठीक है। तो मतलब सिंसियरिटी का मतलब है, अब मैंने सिंसियरिटी नहीं देखी, क्या देखा मैंने, कार्तिक की सिंसियरिटी, वो ठीक है, किसी वस्तु की सिंसियरिटी देखी मैंने। तो सिंसियरिटी जो है वो क्या है आपके पास, abstract noun. Honesty is the best policy, या फिर इसकी जगह कर लो राम इज ऑनेस्ट पर्सन, ठीक है। तो ऑनेस्ट जो है वो क्या है आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन का पार्ट है। वो क्लियर है, वो क्लियर है ये? तो ये था आपका सिर्फ नाउन का बेसिक सा कंसेप्ट, ठीक है, और सिलेबस की इंट्रोडक्शन जो आज आपको बताई गई, ठीक है। और ऑनलाइन भी आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे Jiguruji पे, तो जुड़े रहें हमारे साथ, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहें।